नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई चल रही होगी और बहुत अच्छे से चलनी भी चाहिए क्योंकि एग्जाम कब हो जाए कोई भरोसा नहीं है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा आपात उपबंध और संविधान संशोधन। ठीक है, इससे रिलेटेड मैं केवल एमसीक्यू करा रहा हूँ, क्लियर। इसके आर्टिकल थोड़े से कुछ बता रहा हूँ यहाँ पर क्या किस नंबर से किस नंबर तक है, और बाकी सिर्फ और सिर्फ इसके एमसीक्यू करा रहा हूँ मैं। क्लियर है, चलो सीधा डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं अपन। तो भाग 18 आपात उपबंध आर्टिकल 352 से 360 और भाग 20 है संविधान संशोधन आर्टिकल 368। संविधान संशोधन जितने भी प्रकार है वो जब हम लोग <clears throat> mains की क्लास करेंगे तब उसमें पूरा डिटेल में बताऊंगा। अभी सिर्फ यहाँ पर एमसीक्यू चल रहा है। आपातकाल जो होता है वो राष्ट्रीय आपातकाल है, फिर उसके बाद आपका राष्ट्रपति शासन है और फिर वित्तीय आपातकाल है। उसके बारे में भी पूरा डिटेल्स जो होगा वो आपके मेंस की क्लास में होगा। यहाँ सिर्फ मैं आपको एमसीक्यू करा रहा हूँ। क्लियर, ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन से। तो क्वेश्चन आपका पहला है, <clears throat> question पहला क्या बोलता है आपका? क्वेश्चन पहला बोलता है आपका कि भारतीय संविधान के किस संशोधन में वनों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। तो कौन सा संविधान संशोधन था? वो था 42वां संविधान संशोधन 1976। 42वां संविधान संशोधन 1976 के तहत किया गया था। ठीक है, निम्न में से दल बदल विरोध विधेयक के संबंध में क्या सत्य नहीं है पूछ रहा है। तो पहला है संसद, एक सांसद या विधायक अनर्ह ठहराए जाएंगे यदि उसने उस दल की सदस्यता स्वेच्छा से त्याग दी हो तो जिससे वह संबंधित था। क्लियर। दूसरा बोल रहा है किसी सदस्य के सदन में किसी विशेष मुद्दे पर होने वाले मतदान से अनुपस्थिति बनाए रखने पर उस सांसद विधेयक को अनर्ह ठहराया जाएगा। तीसरा बोला है किसी सदस्य को अनर्ह नहीं ठहराया जाएगा यदि राजनीतिक दलों का समावेश होता है। और चौथा बोलता है कि लोकसभा के सभापति को अनर्ह नहीं ठहराया जाएगा यदि वह बाद में किसी अन्य राजनीतिक दल का सदस्य बन जाता है। गलत है ये चौथा वाला गलत है। ठीक, उसको भी अनर्ह ठहरा दिया जाएगा अगर वो किसी अन्य राजनीतिक दल का सदस्य बन जाता है तो। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। ये गलत है। अगर सदस्य लोकसभा अध्यक्ष है, फिर मान लो भाजपा की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष है वो, ठीक, अब मान लो उसने कांग्रेस ज्वाइन कर ली तो वहां पर वो अध्यक्ष नहीं रहेगा, उसको हटा दिया जाएगा वहां से। क्लियर है, तो कौन सा गलत हो जाएगा? नहीं हटाएगा बोल रहे हैं ना, ये हटा दिया जाएगा। क्लियर है, ठीक, तो आंसर is D. संविधान के अनुच्छेद 368 के अंतर्गत निम्नांकित में से किसे संशोधित किया जा सकता है? तो आर्टिकल 368 के तहत क्या संशोधन किया जा सकता है? ठीक है, तो पहला बोल रहा है विधि का शासन, शासन का प्रजातांत्रिक स्वरूप, पंथ निरपेक्ष, राष्ट्रपति की अवधि, द्विसदनात्मक विधानमंडल। तो नॉर्मल सा आंसर है इसका कौन सा? <clears throat> चौथा और पांचवा, राष्ट्रपति की अवधि को संशोधित किया जा सकता है, द्विसदन विधान मंडल को किया जा सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी, 4 और 5। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, संवैधानिक संकट के विषय में सही क्या है पूछ रहा है। राष्ट्रपति एक राज्य में संवैधानिक संकट की घोषणा कर सकता है, राष्ट्रपति केवल राज्यपाल द्वारा प्रेषित प्रतिवेदन के आधार पर ही घोषणा कर सकता है, राज्यपाल के प्रतिवेदन के बिना भी यदि राष्ट्रपति संतुष्ट है तो वह संवैधानिक संकट की घोषणा कर सकता है। एक संसद के द्वारा यह संसद के द्वारा 1 माह की अवधि के भीतर स्वीकृत हो जाना चाहिए, यह संसद के द्वारा 2 माह के अवधि के भीतर स्वीकृत हो जाना चाहिए, यह संसद के द्वारा विशेष बहुमत से स्वीकृत हो जाना चाहिए, यह संसद के साधारण बहुमत से स्वीकृत हो जाना चाहिए। तो पहला तो आपका पांचवा सही है, ठीक, क्लियर। विशेष बहुमत की कोई जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। 2 माह में हो जाना चाहिए क्योंकि राष्ट्रपति शासन के लिए 2 माह है आपका और इमरजेंसी के लिए 1 माह है। तो पांचवा सातवां, तो पांचवा सातवां इसमें नहीं है, इसमें नहीं, तो ये दोनों ऑप्शन कट गया। ये है और ये है, तो केवल इसमें 5 है और इसमें भी 5 है, इसमें 7 है, इसमें 7 नहीं, तो ये भी कट गया। तो आंसर हो जाएगा 1 3 5 7। मतलब पहला सही है कि संवैधानिक संकट की घोषणा कर सकता है, तीसरा सही है कि प्रतिवेदन के बिना भी यदि राष्ट्रपति संतुष्ट है तो संवैधानिक संकट की घोषणा कर सकता है, पांचवा 2 अवधि के भीतर, और सातवां है आपका साधारण बहुमत से स्वीकृत हो जाना चाहिए। तो आंसर हो जाएगा 1 3 5 और 7। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, 69वां संवैधानिक संशोधन के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के संबंध में सही क्या है पूछ रहा है। प्रशासक का पदनाम उपराज्यपाल होगा, उपराज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाएगी, राष्ट्रपति के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाएगी, उपराज्यपाल मंत्रिपरिषद की सलाह से अपनी शक्ति का प्रयोग करेंगे, उपराज्यपाल मंत्रिपरिषद के मध्य मतभेद की स्थिति में प्रकरण गृह मंत्रालय को भेजा जाएगा, उपराज्यपाल और मंत्रिपरिषद के मध्य मतभेद की स्थिति में प्रकरण राष्ट्रपति को भेजा जाएगा। इसका आंसर आप लोग देंगे, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, ठीक है। क्लियर, ढंग से क्वेश्चन को पढ़ो और इसका आंसर मुझे कमेंट्स बॉक्स में दे देना, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब आपातकाल की घोषणा प्रवर्तन में हो तो विधानसभा का 5 वर्ष का कार्यकाल पूर्ण हो जाने के बाद उसकी अवधि एक बार में 1 वर्ष के लिए कौन बढ़ाएगा? सीधा सा बात है, कौन बढ़ाएगा? संसद बढ़ाएगी। कौन बढ़ाएगा? संसद बढ़ाएगी, ठीक है, क्लियर। तो आंसर is D. Next, संविधान के अनुच्छेद 368 को संशोधित करने के लिए एक विधेयक लोकसभा में विचाराधीन है। मतदान के समय 271 सदस्य उपस्थित थे और संसद सर्वमत से विधेयक को पारित कर देता। अब विधेयक का क्या होगा?
समझ में आया क्वेश्चन? समझ में आया? देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि संविधान के अनुच्छेद 368 को संशोधित करने के लिए एक विधेयक लोकसभा में विचाराधीन है। ठीक है, मतदान के समय 271 सदस्य उपस्थित थे और सदन सर्वसम्मति से विधेयक को पारित कर देता है। अब विधेयक का क्या होगा कि विधेयक पारित घोषित किया जाएगा, विधेयक पारित घोषित नहीं होगा, स्पीकर के हस्ताक्षर के बाद विधेयक पारित घोषित होगा, विधेयक राज्यपाल राज्यसभा को भेजा जाएगा। ये भी बेहतरीन क्वेश्चन है, इसका भी आंसर आप लोग दोगे। देखूं तो मैं कितना पढ़ाई कर रहे हो संविधान का, इतना सारा वीडियो बन गया है संविधान का, इतने सारे पोर्शन कंप्लीट हो चुके हैं। अब तुम लोग से ये बनता है कि नहीं, तुम लोग सच में पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं, ये मेरे को देखना है। तो आप लोग दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे। मैं हर बार दो क्वेश्चन छोड़ता हूँ, तो एक वाला क्वेश्चन ये हो गया और एक ये हो गया। ठीक है, क्वेश्चन को ढंग से समझ करके इसका आंसर मुझे दे देना। क्लियर है? ठीक है, चलो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संशोधन में सामाजिक धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्रीय एकता अखंडता शब्द संविधान में जोड़े गए थे? 42वां, 44वां, 52वां। तो कब जोड़ा गया था? 42वां संविधान संशोधन 1976 में। Answer is A. भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति कोई भी मामला मंत्री परिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया था? तो वो था आपका 44वां संविधान संशोधन 1978 में। ठीक, ये कहा गया था राष्ट्रपति के लिए, 44वां संविधान संशोधन 1978 में। क्लियर? चलो नेक्स्ट, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्य में चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित था? तो कौन सा था वो? 7वां और 21वां संविधान संशोधन, जो लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित था। ठीक है, क्लियर। अब 7वां और 21वां कौन से सन में हुआ था, कौन सा सन, ये आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे। ये वीडियो जो है ना भरमार है तुम लोग के लिए क्वेश्चन के लिए, ठीक है, एकदम भरमार है। इसका भी आंसर बताएंगे कि 7वां और 21वां संविधान संशोधन किस सन को हुआ था। ठीक है, ये कमेंट्स बॉक्स में आंसर दे देना मेरे को। क्लियर? चलो next video, next question, sorry. संविधान, भारत के संविधान के अनुच्छेद 360 के अधीन वित्तीय आपात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वित्तीय आपात की उद्घोषणा 2 मास की समाप्ति पर प्रवर्तन नहीं रहेगी यदि उस अवधि के समाप्ति से पहले संसद के दोनों सदनों के संकल्पों द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता। सीधा बोल रहा है, देखो एक तो राष्ट्रपति शासन और दूसरा वित्तीय आपातकाल, इन दोनों के लिए यह है कि 2 माह के अंदर संसद अनुमति मिलनी चाहिए। ठीक है, दूसरा बोल रहा है वित्तीय आपातकाल प्रवर्तन में हो तो भारत का राष्ट्रपति संघ के कार्यकलाप के संबंध में सेवा करने वाले सभी या किसी वर्ग के व्यक्ति के, परंतु जिनके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश नहीं आते, वेतन भत्तों में कमी करने के लिए निर्देश देने में सक्षम है। ठीक है, दोनों सही है कि वित्तीय आपातकाल घोषणा 2 मास की समाप्ति के प्रवर्तन में नहीं रहेगी यदि उस अवधि के समाप्ति से पहले दोनों सदनों के संकल्पों द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता। तो 2 माह चाहिए उसके लिए।
ठीक, और राष्ट्रपति क्या कर सकता है, वेतन में कमी कर सकता है। तो आंसर ए और बी दोनों सही है। ठीक है, क्लियर। वित्तीय आपातकाल में वेतन में कटौती हो जाती है। ठीक है, क्लियर। चलो दूसरा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। न्यायाधीश विधेयक 2006 के अंतर्गत एक न्यायिक परिषद को स्थापित करने का विचार है जो भारत के मुख्य न्यायमूर्ति सहित उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति और न्यायाधीशों के विरुद्ध शिकायतें स्वीकार करेगी। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 के अंतर्गत कोई महिला किसी प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट के पास अर्जी दाखिल कर सकती है। ठीक, तो पहला बोल रहा है न्यायाधीश विधेयक 2006 के अंतर्गत एक न्यायिक परिषद को स्थापित करने का विचार है, ठीक, जो भारत के मुख्य न्यायमूर्ति सहित उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति और न्यायाधीश के विरुद्ध शिकायत कर स्वीकार करेगी। बी बोल रहा है घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 के अंतर्गत कोई महिला किसी प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट के पास अर्जी दाखिल कर सकती है, तो कर सकती है। ठीक है, तो ये तो सही है, क्लियर। अब बोल रहा है पहला वाला, ध्यान से पढ़ो, पहला वाला बहुत ही अजीब टाइप का क्वेश्चन है वो, कि 2006 के अंतर्गत एक न्यायिक परिषद को स्थापित करने का विचार है, क्लियर, जो मुख्य न्यायमूर्ति सहित वो उच्चतम है और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति और न्यायाधीशों की शिकायतें स्वीकार करेंगी। जी हाँ, ठीक है, तो आंसर is C, ए और बी दोनों सही हैं इसका। ठीक है, दोनों के दोनों सही हैं ये। <clears throat> Clear, ठीक, बहुत छोटा था, क्लियर, और इसमें ज़्यादा क्वेश्चन थे नहीं। अब जो लास्ट वीडियो बनेगा तुम लोग का, जो 10वां वाला, ठीक, मतलब आज 8वां हो जाएगा, नहीं 9वां हो जाएगा आज, जो तो लास्ट वीडियो अब जो बनेगा ना वो आपका पूरा पंचायत, इसमें से क्वेश्चन नहीं भी देखोगे तो भी चल जाएगा, उतना डीप इसमें से क्वेश्चन आता भी नहीं है। ठीक है, क्लियर। इसको थोड़ा सा बस समझना जरूरी है, तो थोड़ा सा इसके जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं उसको अच्छे से पढ़ लेना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना इसमें। क्लियर है, बस इतना पढ़ना है आपको इस चैप्टर में। बाकी लास्ट वीडियो जो हमारा रहेगा, लास्ट लेक्चर जो रहेगा वो पूरा नगरीय निगम और पंचायतों से रिलेटेड रहेगा, उसमें भरमार है क्वेश्चन की और वहीं से क्वेश्चन सबसे अधिक आएंगे ही। क्लियर है, तो फिर मुलाकात करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो और अच्छे से पढ़ाई करो। Thank you so much. And आज नहीं बोला हूँ आर या पार, पैदल या खार। ठीक है, चलो मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.